गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, सभी विद्यार्थियों को नमस्कार है। आज का जो विषय है हमारा वो है फसल उत्पादन, ठीक है। फसल उत्पादन में हमने अध्याय दो स्टार्ट किया हुआ है, खेती के प्रकार एवं प्रणालियाँ, ठीक है, उसी को आगे हम कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे आपके सामने दिख रहा होगा मिश्रित खेती, ठीक है, मिक्स्ड फार्मिंग जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में। तो मिश्रित खेती नाम से स्पष्ट हो रहा है कि एक इस प्रकार की खेती होगी जिसमें हम जो फसल उत्पादन की क्रियाएँ होती है उनके साथ साथ में, है ना, खेती से रिलेटेड अन्य क्रियाएँ भी की जाती हैं। उसी को हम क्या बोलते हैं, मिश्रित खेती के रूप, मिश्रित खेती के अंतर्गत बता सकते हैं, ठीक है। तो मिश्रित खेती से तात्पर्य फसल उत्पादन कार्य तथा पशुपालन, जैसे आपका गाय भैंस पालन है, मुर्गी पालन है, मछली पालन है, सुअर पालन है, कार्य को एक दूसरे के पूरक के रूप में, ठीक है, साथ साथ, ठीक है, और संपन्न करने से है, ठीक है। मतलब ये तो साथ साथ क्या किए जाते हैं, संपन्न किए जाते हैं। मतलब आप अगर कृषि कर रहे हो, खेती कर रहे हो, ठीक है, तो खेती के साथ साथ में आप अगर इन पशुओं का पालन भी कर रहे हो तो उससे क्या होगा, आप दूध उत्पादन आपको प्राप्त होगा, दूध के विभिन्न पदार्थ या दूध से बने हुए विभिन्न पदार्थों का क्या होगा, उत्पादन होगा, उससे आपकी आय इन आय की इनकम बढ़ेगी, ठीक है। तो इसी को, इस प्रकार की खेती को हम क्या बोलते हैं, मिश्रित खेती बोलते हैं। भारतीय कृषि जो कि औजार प्रयोग, ठीक है, औजार प्रयोग पर आधारित है, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा कृषि कार्य पशुओं द्वारा ही संपादित कराए जाते हैं, ठीक है। मतलब अधिकतर खेती जो होती है वो किसके सहायता से की जाती है, पशुओं के सहायता से की जाती है, क्योंकि जो खेती की नुड़ाई गुड़ाई है वो क्रियाएं किसके द्वारा संपन्न की जाती है, पशुओं का उपयोग करके ही संपन्न की जाती है, ठीक है। तो पशुपालन करने से वर्ष भर आपको आय प्राप्त होती रहती है तथा एक से अधिक आय दूसरे के लिए लागत या पूंजी के रूप में उपयोग की जा सकती है। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, मिश्रित खेती बोलते हैं, ठीक है। अब आपको प्रश्न इस तरीके से एग्जाम में पूछा जाता है कि मिश्रित खेती के कोई चार लाभ या पांच लाभ लिखिए। तो मिश्रित खेती के क्या-क्या लाभ है, तो इस चीज़ को हम देखेंगे। तो सबसे पहले मिश्रित खेती के लाभ देखेंगे। फसल एवं पशुपालन में परिपूरक संबंध, ठीक है, होने के कारण फॉर्म की उत्पादन क्षमता एवं आय बढ़ जाती है, ठीक है। जो आप खेत खेत होता है आपका, उसकी उत्पादन क्षमता और आय क्या हो जाती है, बढ़ जाती है ना, मिश्रित खेती करने से, ठीक है। पशुओं के मल त्याग से बनी जैविक खाद के उपयोग से भूमि की उर्वरा शक्ति बनी रहती है तथा जैविक खेती को प्रोत्साहन मिलता है, ठीक है। क्योंकि जो आपका पशु होते हैं उनके मल मूत्र द्वारा, ठीक है, क्या बनता है, कंपोस्ट बनता है, जिसको हम जैविक खाद बोलते हैं, ठीक है। और वो जैविक खाद, ठीक है, भूमि में डालने पर, खेती में डालने पर क्या होता है, उसकी उर्वरा शक्ति बनी रहती है। और उर्वरा शक्ति बनी रहेगी तो उत्पादन आपका घटने के बजाय बढ़ते रहेगा, जिससे आपकी आय क्या होती जाएगी, बढ़ते जाएगी, ठीक है। फार्म पर उपलब्ध उत्पाद जैसे भूसा का समुचित उपयोग हो जाता है, ठीक है। उसके बाद में श्रमिकों का संतुलन वर्ष भर बना रहता है, ठीक है, मतलब उनको वर्ष भर काम मिलते रहता है, जिसके द्वारा उनकी भी आय बनी रहती है। कृषि व्यवसाय की असमानताएं घटती है, ठीक है, जो असमानताएं होती है कृषि व्यवसाय की वो क्या होती है, घटती है। किसान को रोजाना आय प्राप्त होती रहती है, बेरोजगारी की समस्या कम हो सकती है, ठीक है, मतलब बेरोजगार नहीं हो पाएंगे आप, ठीक है, अगर आप मिश्रित खेती को अपनाते हो, क्योंकि आपको डेली इनकम मिलती रहेगी, मतलब डेली आय प्राप्त होती रहेगी, ठीक है। मान लीजिए कि आप पशु गाय भैंस पाल रहे हो और उससे क्या प्राप्त होगा आपको, दूध प्राप्त होगा, ठीक है, दूध प्राप्त होगा, वही आप दूध बाजार में बेचोगे, मार्केट में बेचोगे और डेली का आपको फिर क्या होगा, पैसा मिलेगा, ठीक है। तो इससे आपको डेली आय प्राप्त होती रहेगी, ठीक है। अगला जो है आपको इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि मिश्रित खेती से हानियाँ, है ना, तो मिश्रित खेती से होने वाली कोई चार या पांच हानियाँ लिखिए, ठीक है। ऐसा जरूरी नहीं कि जो खेती मिश्रित खेती की जाती है उससे हानियाँ ना हो, तो हानियाँ भी होती है, तो उन हानियों को लिखने के लिए भी आपको एग्जाम में पूछा जाता है। तो क्या क्या हानियाँ होती है, तो मिश्रित खेती के लिए अधिक धन एवं सुविधाओं की आवश्यकता होती है, ठीक है, मतलब धन लगता है मिश्रित खेती करने के लिए, क्योंकि आप खेती तो कर रहे हो, पर अगर आप भैंस या गाय पाल रहे हो तो आपको उनको खरीदना पड़ेगा, और ख़रीदने के लिए आपको क्या चाहिए, धन चाहिए, पैसा चाहिए, ठीक है। उसके बाद में सुविधाएं की भी आवश्यकता होती है, मतलब उनके लिए प्रॉपर सुविधा आपको करना पड़ेगी, ठीक है। उनके खाद्य मतलब के घास के लिए उनके चारे की व्यवस्था करनी पड़ेगी, ठीक है, उनके रहने के लिए, ठीक है, प्रॉपर व्यवस्था आपको करना पड़ेगी इस तरीके से। प्रबंधन पर कार्यभार अधिक रहता है, है ना, जो प्रबंधन करने वाला रहता है उस पर कार्यभार क्या हो जाता है, अधिक आ जाता है, ठीक है, मतलब एक साथ बहुत सारी चीज़ों को उसको संभालना रहता है। खेती के अतिरिक्त तो उसको पशुओं पर ध्यान देना जरूरी होगा, ठीक है, उनके स्वास्थ्य संबंधी क्रियाओं पर भी ध्यान देना अति आवश्यक होगा। एक ही साथ कई कार्यों के संपादन हेतु श्रमिकों की समस्या उत्पन्न हो जाती है, ठीक है, मतलब एक साथ बहुत ज़्यादा कार्य आ जाते हैं तो समय पर आपको श्रमिक नहीं मिल पाते हैं, ठीक है, तो ये भी एक समस्या आती है, तो इसका निदान भी आपको करते आना चाहिए, ठीक है। मिश्रित खेती में ये सारी हानियाँ होती है, ठीक है।
चलिए अगला जो है आपका वो क्या है, सिंचित खेती, है ना, इरिगेटेड फार्मिंग, है ना। सिंचित खेती का मतलब क्या होता है, जिस खेती में हम क्या कर सकते हैं, खेती क्रियाओं को संपन्न करने के लिए पानी की व्यवस्था होती है, ठीक है, पानी दिया जाता है जिस खेती को, उसको हम बोलते हैं सिंचित खेती, ठीक है। तो भारत में कुल कृषि क्षेत्रफल का लगभग तीस प्रतिशत क्षेत्रफल ही सिंचित है, बाकी जो सेवेंटी परसेंट है वो क्या है, सिंचित नहीं है। तो सिंचित खेती से अट्ठावन प्रतिशत उत्पादन मिलता है। सिंचाई तीन विधियों से की जाती है, ठीक है, कितनी विधियों से की जाती है सिंचाई? कुएँ है, नलकूप है और नहरें हैं, ठीक है। तो तीन विधियों से सिंचाई हम कर सकते हैं। तो अधिकतर लोग कुओं का उपयोग करते हैं, ठीक है, नहर, नहरों का, है ना, नहरों का उपयोग कुछ पर्टिकुलर क्षेत्रों में ही किया जाता है जहाँ पर नहरों की व्यवस्था होती है। सिंचाई में नहरों का अहम योगदान है। भारत में साठ प्रतिशत गेहूँ, चालीस प्रतिशत धान, ठीक है, और बीस प्रतिशत प्रतिशत दालें, तिलहन एवं कपास का उत्पादन सिंचित सिंचित क्षेत्र से आता है, ठीक है, मतलब जहाँ पर सिंचित खेती की जाती है। हमारे देश में सिंचाई सिंचाई की दक्षता केवल तीस प्रतिशत ही है, जिसे भविष्य में बढ़ाने की नितांत आवश्यकता है, ठीक है। मतलब इसको बढ़ाया गया तो क्या हो जाएगा, हमारा कृषि उत्पादन बढ़ेगा, जिससे हमारे आय में भी वृद्धि होगी, हमारे राष्ट्रीय आय में भी वृद्धि होगी, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा जाता है आपको, सिंचित खेती के कोई गुण, तीन गुण लिखिए, ठीक है। तो तीन गुण अगर आपको लिखने के लिए आए तो आप आसानी से लिख सकते हो। पहला दिया है, उत्पादन में भारी वृद्धि होती है, ठीक है, मतलब अगर आप पानी दे रहे हो अपने खेत को तो ऑब्वियसली उससे क्या होगा, उत्पादन बढ़ेगा, उत्पादन बढ़ेगा, ठीक है। सेकंड दिया है, फसल उत्पादन के लिए भूमि का उपयोग वर्ष भर किया जाता है, ठीक है, मतलब आपको सिर्फ वर्षा ऋतु पर डिपेंडेंट होने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपके पास में पर्याप्त व्यवस्था है खेती को सिंचित करने की तो आप उसको वापस से खेती का यूज़ कर सकते हो गेहूँ चने के लिए या फिर, ठीक है, जो भी आपकी फसलें होती है उनका उत्पादन लेने के लिए, ठीक है। व्यावसायिक स्तर पर कृषि संभव है, तो व्यावसायिक स्तर पर भी कृषि करना क्या होता है, संभव होता है। सिंचित खेती से हानियाँ क्या है, मतलब सिंचित अगर खेती आप कर रहे हो तो उससे क्या हानियाँ होगी, तो अत्यधिक भू जल दोहन से वाटर लेवल लगातार नीचे जा रहा है, ठीक है, मतलब हम जो रिजर्व वाटर होता है तो उसका अगर यूज़ कर रहे हैं तो क्या होगा, वो जो वाटर लेवल होता है, जल स्तर जो होता है वो क्या हो जाएगा, नीचे चले जाएगा। सिंचित क्षेत्रों में लवणता की समस्या उत्पन्न होती है, जो सिंचित क्षेत्र होते हैं उनमें जो लवणता होती है उनकी समस्या क्या हो जाएगी, उत्पन्न हो जाएगी, ठीक है। चलिए आज हम इतना ही कंटेंट कंप्लीट करेंगे अगले वीडियो में, ठीक है, अगले जो कंटेंट होंगे हम उस पर चर्चा करेंगे, ठीक है। I hope ये एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आया होगा, ठीक है। धन्यवाद।